कुरोना काल के बीच प्रदेश सरकार ने 50 प्रतिशत क्षमता के साथ पब्लिक ट्रांसपोर्ट पहाल कर दी है जिसके बाद प्रदेश में जनता को यातायाद के लिए बड़ी रहत मिली है कुलू जिला में परिवहन विभाग ने 40 लोकल और शिमला मंडी कांगरा के लिए 5 रूटों पर लोगों को यातायाद के सुविथा दी है इसके साथ कुलू जिला में नीजी बस आपरेटरों ने भी जनता को यातायाद के सुविथा के लिए बस से सडकों पर दोड़ाई है कुलू जिला में आटो टैक्सी आपरेटरों के साथ प्रेटन कारोबारियों को भी बड़ी रहत मिली है पब्लिक ट्रांस्पोर्ट बहाल होने से बाजार में लोगों की आवाजाही बड़ी है जिससे कोरोना संक्रमन फैलने का फिर खत्रा बना है ऐसे में लोगों को सरकार की गाइडलाइन का पालन करना बेहत ज़रूरी है स्थाने टैक्सी ऑपरेटर प्रेम ने बताया कि सरकार ने प्रदेश में अनलॉक कर दिया है जिससे टैक्सी ऑपरेटरों को अपने अच्छे वेवसाई की उम्मीद जगी है टैक्सी जो ऑपरेटर है आज की डेट में बहुत तंग हालिक के दौर से जो है गुजर रहा है लेकिन यह है कि फिर भी 15-20 दिन की उम्मीद है टुरिस्ट आएगा जो लोग घरों में बैटे हैं वो गुमने निकलेंगे और हमें उम्मेद है कि कुछ थोड़ा बहुत कमाएंगे जिससे कि अपने बच्चों के लिए और अपने परिवार के लिए जो है गुजर बसर का थोड़ा सा निकाल पाएं तो सरकार का बहुत धन्यवाद है लेकिन हमारे तरफ भी सोचा जाए कि जितना ये लॉस हुआ है या टेक्स में Relaksation दी जाए इंशूरेंस में जो है वो Relaksation दी जाए वही टेक्सी ऑपरेटर राजेश ने बताया कि सरकार ने अनलॉक का फैसला लिया है, वो स्वागत योग्य है उमीद तो लग रही है जी, जो सरकार ने ये फैसला लिया है, जो अभी जो निकाला है कि RTPCR की वोड के बगारी जो टूरिस्ट एंटर होगा उस वज़ा से टूरिस्ट के आम जो कोई मज़ूर लोग भी थे और कोई टेक्निकली आदमी हिमाचल आना चाहते थे, वो रुके हुए थे कि इस रिपोर्ट की वज़ा से कहीं वो पॉजिटिव ना निकल जाए, इस डर से वो आने रहे थे लेकिन पिछले कल से जैसे शिमला में भी दिखा गया कि बहुत रश्पड़ा है, वैसे ही हिमाचल में, हिमाचल में, कुलू मनाली में भी टूरिस्ट आने की उमीद है और दूसरा जो सरकार ने रुतांग ओपन कर दिया है, और लोकल टेक्सियों को जो जाने की परमिशन दी है, उससे लगता है कि हमारे को आने वाड़े दिनों में कुछ फाइदा होगा HRTC कुलू के ट्रैफिक मैनेजर अंचुल शर्मा ने बताया कि सरकार के दिशा निर्देश पर पूरे प्रदेश में पब्लिक ट्रांसपोर्ट बहाल कर दी गई है, जिसमें कुलू यूनिट में 40 रूटों पर बसे चलाए गई है और SOP के हिसाब से दिन में दो बार बसों को सैनिटाइज किया जाएगा और ड्राइवर कंड़क्टर को मास्क सैनिटाइजर दिये गए हैं और बसों में ड्राइवर कैबिन को कवर किया गया है वही स्थानिय निवासियों ने बताया कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट खुलने से यादायात की सुविधा मिल रही है अब लोगों को परेशानियों का सामना नहीं करना पड़ेगा करते हैं कि मतलब थोड़ा अपनी स्वस्थ्य के लिए जो आपना बेद बाव दूर रखे दो गज की दूरी थोड़ी जरूर रखे यही इसके साथ में आप मैं बहुत सुविधा मिली आज जो मैंने अपनी मीसिज के लिए दौई के लिए लिए ती जो आज बस जो मिली मा बहुत खूशी है में बहुत दन्यवा करता हूं आज सी मत हुली है तो लोगों को बहुत सुविधा हुई और जिस तरह से जो ट्रांसपर्ट छुला है जैसे जो बज़ूर्ग बच्चे होते हैं मतलब जो हिलायों होती कि बहुत दोसी काम कर ने के लिए आती है उनको जल्द ट्रांस्पोर्ट के बसे बहुत सुविदा मिली है कि वो अपना काम कर सकती वो आ जा सकती है उसमें जैसे कि हर तरह से ठीक हो मतलब वो मिला है इसमें सुविदा बस राहत मिली हुई है सब ही लोगों को अच्छा हो गया इसे बहुत दिक्त हो र हाँ ये जुरूरी थी और ये सही भी वह की सब कुछ ठीक हो गया अब सिरी चैनल के लिए कुल्लू से दिलीब ठाकुर की रिपोर्ट